Hello friends, this is Sumit, welcome to my YouTube channel. चलिए देखते हैं कल कौन सा स्टॉक आप ट्रेड कर सकते हो और उसके पीछे का logic क्या है। कल पहला स्टॉक जो है सुमितोमो केमिकल्स, इसमें आप कल अगर पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर फ्लैट ओपनिंग हुआ तो पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे ग्रीन कलर के कैंडल के लो पे आप स्टॉप लॉस रखकर हाई पे आप बाइंग कर सकते हो। Four eighty five to four ninety इसका टारगेट रहेगा। अगर फ्लैट नहीं खुला और गैप अप खुला, गैप अप खुलने के बाद अगर ये कैंडल रेड होता है, रेड रहता है फिर पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे उसके लो पे आप शॉर्ट सेल कर सकते हो। क्वांटिटी थोड़ा कम रहना है। शॉर्ट सेल करने के बाद पहला टारगेट आपका रहेगा ये 455। अगर ये भी ब्रेक कर देता है तो एग्रेसिवली मत ट्राई कीजिए। ये नेक्स्ट टारगेट इसका ये ये रहेगा 450। अगर ये भी ब्रेक कर देता है तो नेक्स्ट टारगेट ये रहेगा 440। अगर ये ये ब्रेक कर देगा तो intraday में तो एग्रेसिवली और और आप क्वांटिटी ऐड कर सकते हो। डायरेक्टली ये ब्रेक करने के बाद क्वांटिटी ऐड मत कीजिए। ये ब्रेक होने के बाद एक बार रिटेस्ट होने दीजिए। रिटेस्ट हो, होने के बाद एक कैंडल रेड कलर का कैंडल बनाएगा, वहाँ पे उसके लो पे और क्वांटिटी आप ऐड कर सकते हो। उसके बाद ये ये जो उसका रेजिस्टेंस रहेगा नीचे आने के बाद 440 उसका स्टॉप लॉस रहेगा। एग्जैक्ट 440 मत रखिए स्टॉप लॉस, अराउंड 441.50 टू 442 उसका स्टॉप लॉस रखिए अगर गैप अप ओपनिंग हुआ तो। अगर गैप डाउन ओपनिंग हुआ और यहाँ पे रेड कलर का कैंडल बनाता है तो अवॉइड कीजिए ट्रेड। रेड और ग्रीन कलर का कैंडल बनाएगा तो अवॉइड कीजिए ट्रेड, क्योंकि यहाँ पे साइडवेज मूव होने का चांसेस बहुत है। तो ये ये था सुमितोमो केमिकल्स का analysis. नेक्स्ट आता है एसीसी। एसीसी एसीसी में आप कल फ्लैट खुलने के बाद अगर 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे स्टार्टिंग 15 मिनट में अगर रेड कलर का कैंडल बनाता है तो उसके हाई पे आप स्टॉप लॉस रख के लो पे आप शॉर्ट सेल कर सकते हो अगर फ्लैट ओपनिंग हुआ तो। अगर फ्लैट ओपनिंग उसका नेक्स्ट टारगेट रहेगा ये 2185 टू 2170 उसका टारगेट रहेगा intraday के लिए। नेक्स्ट अगर गैप अप ओपनिंग हुआ अराउंड इसके ऊपर, सॉरी गैप अप ओपनिंग हुआ इसके ऊपर अराउंड 2230 के ऊपर गैप अप ओपनिंग हुआ और यहाँ पे ग्रीन कलर का कैंडल बनाता है तो आप उसके लो पे स्टॉप लॉस रखकर हाई पे आप बाइंग कर सकते हो। पहला टारगेट आपका रहेगा 2260 टू 2270 intraday के लिए। बाइंग इसमें अवॉइड अवॉइड कीजिए क्योंकि मोस्ट ऑफ मोस्ट मोस्टली ये सेलिंग के लिए रहेगा स्टॉक। तो अगर फ्लैट ओपनिंग करेगा तो जैसे मैंने बताया आप वैसे ट्रेड कीजिए। नेक्स्ट अगर ये बीच में कहीं ओपन हो जाता है अराउंड 2218 के अराउंड 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे ओपन हो जाता है, ग्रीन कलर का कैंडल बनाता है या रेड कलर का कैंडल बनाता है, तो बीच में ही यहाँ होवर करते रहेगा, तो अवॉइड कीजिए जब अगर ये बीच में ओपन हुआ तो ट्रेड। नेक्स्ट आपका स्टॉक है H D F C. H D F C में आप यहाँ पे सेल इनिशिएट कर सकते हैं। कल अगर 15 मिनट के टाइम पे पे फ्लैट ओपनिंग होके होके रेड कलर कैंडल बनाता है फ्लैट ओपनिंग में, 15 मिनट स्टार्टिंग रेड कलर का कैंडल बनाता है, तो उसके लो पे आप स्टॉक शॉर्ट सेल कर सकते हो। इमीडिएट आप 2287.55 क्रॉस करते ही आप शॉर्ट सेल कर सकते हो। 2280 टू 2270 intraday का टारगेट रहेगा। अगर ये ऐसे आएगा डायरेक्टली यहाँ पे आपका टारगेट नहीं मिलेगा। यहाँ पे आने के बाद एक बार ये रिटेस्ट करेगा, ये लेवल रिटेस्ट करने के बाद ये लेवल आपको मिल सकता है। अगर बीच में कहीं ओपन हुआ तो अवॉइड कीजिए ट्रेड, इसमें भी ये एक ही जगह पे हॉवर करते रहेगा तो लॉसेस हो सकता है। नेक्स्ट अगर गैप अप ओपनिंग हुआ और ग्रीन कलर का कैंडल बन गया इसमें एच डी एफ सी में, तो उसके लो पे स्टॉप लॉस रख के हाई पे बाई कर बाई कीजिए। क्वांटिटी थोड़ा कम रहना है अगर बाइंग में कल एच डी एफ सी और ए सी सी में भी। नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट स्टॉक हमारा आई सी आई सी प्रूडेंशियल। इसमें देखिए पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे हाई वीक रिजेक्शन कैंडल बना है। अगर ये कल फ्लैट ओपन होके एक रेड कलर का कैंडल सस्टेन करता है पंद्रह मिनट में, इमीडिएट आप उसके लो पे शॉर्ट सेल कर सकते हो और हाई पे स्टॉप लॉस रख सकते हो।
और इमीडिएट टारगेट आपका 512 टू 508 आपका टारगेट रहेगा intraday के लिए। अगर ये अगर ये भी बीच में ओपन होता है अराउंड 528 टू 32 के रेंज में ओपन होता है और ग्रीन कलर का कैंडल बनाता है तो एक ही जगह हो, होवर करते रहेगा, तो अवॉइड कीजिए ट्रेड। गैप अप ओपनिंग हुआ, ग्रीन कलर का कैंडल है, इमीडिएट आप उसके हाई पे बाइंग कर सकते हो, लो पे स्टॉप लॉस रख के बाइंग कर सकते हो। तो क्वांटिटी थोड़ा कम रहना है बाइंग में सभी stocks में। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू। वीडियो अच्छा लगा तो please like, share, comment and also subscribe to my channel. Thank you.